Hey everyone, आज मैं आपको cells के regarding बहुत important discoveries के बारे में बताने जा रही हूँ So, cells के discovery Robert Hook ने करी थी 1665 में उन्होंने thin slice of core को observe किया था under a self-made microscope जहाँ पे उन्हें को छोटे-छोटे compartments देखने को मिले थे उन्होंने इन compartments का नाम दिया था cells इसके बाद रुडॉफ वर्चो जुन्होंने 1674 में पुछ लिविंग सेल्स की प्रेजस देखी थी पॉंड वाटर के अंदर इसके बाद आयते हमारे रॉबर्ट ब्राउन जुन्होंने 1831 में नुक्लियस की डिस्कवरी करी थी And my dear students, Robert Hook को father of cytology भी कहा जाता है Do follow other 24 7 9th and 10th bio talk by Aditya Ma'am for more interesting biology facts